हाई एब्रीवान गुड़ीवनिंग वेल्कम बैक टू माई चैनल कैसे हैं आप सब अमीद है अच्छे होंगे और यह देखिए आज मैं खीर और पुड़ी बनाने जा रही हूँ कि अध्रा ना चात्र चढ़ने की हमारे होना खीर पूरी बनता है तो आज वह वह बना रहे हैं oh सब्सक्राव्न के लिए और पूरी डाल वाला पूरी बनेगा दाल भर करके इसके लिए चना का दाल कूकर में डाल रही है है कि अदिवने के लिए देखिए चावल इसमें डाल दीगें चावल है इसे ना LeanACH की लिए औरब लेया से चना का दाल तो इसे याउकड़ में डाल देंगे पखने के लिए ऑच्छा से पकेगा कुकर में जल्दी से तो चना के दाल में हल्दी नमक मिर्शा पाउडर और काली मिर्च जीरा पाउडर डाल करके और इसे बंद करके चुड़ा रेंगे कि दो तीन सीटी में हो जाएगा और खीर में चावल तो डाल दिये हैं धीमा आज कर दे रहा है इसे धीरे धीरे पगेगा और तब तक मैं सब्जी काटूंगी यहां पर बैठ करके मैं सब्जी काट रही हूं कीचन में तो बहुत ज़्यादा गर्मी लगता है और यहां पर फैन चलते रहता तो अच्छा लगता है काम करने में बैठ करके तो सब्जी नेनुमा है हमारे हैं तो इसे नेनुमा बोलते हैं और कहीं कहीं से तूराई भी बोलते हैं तो इसी का सब्जी बना रहे हैं इसमें चना और आलो मिक्स करके और इसका सब्जी बना लेंगी और अद्रान अच्छत तो कपका चड़ा है अब तो लास्ट है लगत और ये खीर पूरी बना रही हूं और क्रीस का भी बहुत यादा रहा है क्रीस चला गया उसके बाद अध्रान अच्छा तरह आया तो तो नहीं है खीर पूरी खाने के लिए और इतना दूर है कि जाना भी वहाँ जल्दी जल्दी संभव नहीं है तो सब्जी काट लिए हैं और देखिए मेरा खीर भी बन करके रेडी हो गया है और अब बनाएंगे सब्जी तो यह देखिए खीर को उतार लिए और अब कडाही चभाएंगे और सब्जी एक तर्फ बना लेंगे कि जाना लड़ार देखिए झाना लेंगे सब्सक्राइबर पर अबनावे हैं और भी थैखिए जल्दी एक तर्फ लेंगे जल्दी एक तर्से जल्दी और भीजया हैं इंगे टार इंगे पत्रशो झाल झाल तो यहां पर खीर में सक्कर अड़ कर दे रहे हैं और एक लाईची कूट करके और इसमें भी लादेंगे और दोचार काजू जादा बेवा डाला हुआ है पसंद नहीं है खीर सबको इसलिए इसमें जादा नहीं डालेंगे बस काजू दोचार डाल करके मिक्स कर देंगे तो देखिए मेरा खीर बन करके रेडी हो गया और अब बनाएंगे दाल की पूरी तो दाल भी पक करके रेडी हो गया है और फटा फट अब पूरी बे लेंगे और सब्जी भी बन गया है और इस सब्जी बनाने में तो टाइम ज़्यादा लगता है तो टाइम भी ज़्यादा ही हो गया है मतलब नव बच चुके है तो देखिए कड़ा ही चड़ा दिये हैं और अब पूरी तलेंगे तो इसे छोटी छोटी लोई ले करके और डाल भर करके और बेल देंगे और इसके बाद इसे तल देंगे अवाज है और अबच प्सके बाद बाद देंगा जडत आप उर प्सकेन है अच्वार सबनादा देंगे प्सक्ति जड़ा है तो ड़्याद करके और आपवाजा प्सके जड़ा हैं देंगे कर देखे मेरा खीर पूरी सब्जी सब कुछ बन करके रेडी हो गया है और अब मैं कर रही हूँ सर देखिए आज का मेरा टेवल मैनेजमेंट नाइट का डीनर तो आप सब कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताईएगा देख करके के खीर पूरी मेरा कैसा बना है और सब लोग बैठ करके अब डीनर करेंगे एक साथ नाइट में खीर पूरी के साथ आम भी है और चवी के पापा चवी सब लोग हैं तीनों एक साथ बैठ करके खाएंगे यहीं पर दिन में तो साथ में नहीं खा पाते हैं सब लोग एक साथ नाइट है तो सब लोग साथ हैं खाएंगे खाना हेलो फ्रेंड्स एक बार फिर से वेलकम है आप सब का मेरे चैनल पर अरे देखिया आज के डीनर में अधरा का खीर पूरी बना है घर में आप देखिये साथ में हम लोग चावी उनको गर्मी ज्यादा लग रहा है इसलिए गंजी पर ही है कर्सा बना चावी अच्छा बना है ना अच्छा बना है ना अधरा नचात्र चड़ने का खीर पूरी बनता है तो आज नाइट के डीनर में खीर पूरी बनाया है तो आप सभी आए इन्वाइट है खीर पूरी खाने में देखे खीर पूरी हैं और साथ में सबजी है क्या बोलते हैं इसे हमारे हाँ तो नेनवा बोलते हैं कहीं कहीं से तुरह बोलते हैं और आम है हमारे हाँ तो यही बनता है खीर पुड़ी डाल वाला पुड़ी है दाल के पुड़ी है और आम होता है साथ में जामून होता है लेकिन जामून नहीं लाए तो आम के साथ ही हम अधर नच्छतर में खीर पूरी बनता है और क्यों बनता है तो पता नहीं है मम्मी बोलती थी मेरी की अधरा की मम्मी जो थी घोंगा में बना का के खिलाई थी किर अधना बेता को इसा आद उसी लिए बनता है डिर कौन है अधरा क्षटर है अधरा मच intended मच जेदा बीटि कस द द द बीच आद उपेटी सब को खिलाते हैं फुसी लिए घर में खीर पूरी बनाए जाता है अपने बच्छों को खिलाते मैं तो कि पी इस नहीं है इसका भी याद आसा रहा है किर फूरी घर में बना है तो तो मेरा आज का टेवल मेनेजमेंट और एखीर पड़ी देखकर आप सब बताईएगा कमेंट बॉक्स में कैसा बनाया है फ्रेंड्स खाना हूँ रखा चुगे हैं रातरी के 10 बज गया है अब चलते हैं आप यह सब भी लागाना हुता है और खीड की खोल करके छोड़ देते हैं नाइट में बाकी लाइट फैन सब्बंद करना है नाइट में सब्बंद कर दिये हैं और फ्रेंड्स खाना हूँ खा चुके हैं और खीर पूरी बहुत ही टेस्टी बना था सब लोग है एक दम जम करके खाना खाए और अभी रात्री के दस बच्चु के हैं चबी और उसके पापा तो चलेगा अपने बेट पर और मैं यहां पर अभी हूँ लाइट फैंसब आफ करके इसके बाद हैं से जाएंगे तो आप सब से रिक्वेस्ट है कि अगर मेरे चैनल पर ना है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और मिलते हैं आप सब से नेक्स्ट वीडियो में ए झाल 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 झाल